नमस्कार दोस्तो उत्तर प्रदेश की बुल्डोजर सरकार का फैन अब जापान भी हो गया है आज यूपी जापान इकनोमिक सोशल एवं इंडरस्टियल कमेटी राजधानी लकनाव पहुँची और दोनों डिप्टी सिहम यानि ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौड प्रसाद्री, फ्यू जिमोद, सतोशी के साथ चेर्मेन, नाव काजू, ताके मोतो और जावेद खान मौजूद हैं तो जावेद खान चुकी उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और पिछले 30 बरसों से जापान सरकार के कंसल्टेंट हैं जापान की बात हो और बुलेट ट प्रदेश वालों के लिए एक बड़ी खबर है कि जापान अब यूपी में निवेश की इच्छा रख रहा है। यह क्यों की जापान की है प्रदेश की मदद करना निवेश को लेकर है। development होना है social economic or industrial development Japan की ही industry है mostly आनी है उनको लगना है चाहिए आज़ हम Toyota को देखने हैं Honda को देखने हैं सुजूदी को देखने हैं सब की industry आ चुकी है तो उनकी जो parts manufacturer है other industries हैं steel industries है तो उनको यहां उत्तर परदेश में उनको बसाया जाया और उत्तरपर्देश की एकनॉमी को बढ़ाया जाए और लोगों को रोजगार दिया जाए ये इसका मकसल जी सर जापान की जब भी बात होती है तो बुलेट ट्रेन का नाम जरूर आता है जी उसको लेके क्या गया जाए जाए तो उमीद ये की जाती है कि पेपर वर्ग खतम हो जाएगा तो दस सालों का अंदर लखनौ देली का सफर एक घंटेगा हो जाएगा और यह कितना बढ़ा निवेश होगा उत्तर प्रदेश के लिए सेम साइज है जो ऑंबे-अहमदाबाद का 500 किलो मेटर का वही लखनौ देली का है 500 किलो में तो बंबे-अहमदाबाद की परियोजना है वो एक लग 30,000 क्रोन यह एक लाग पच्छीज़ जार कोई की हिलमसम तो सेन साइज है यह और यही अगला साइज बना रहा है तो उसके बाद पटना उसके बाद कैलकटा काफी बड़ी प्रयोजना है इस प्रयोजना के मैं इन्वेस्मेंट आएगा जिसमें यूपी के हिस्से में मैं पांच लाग करोन का इन्वेस्मेंट जाना चाहिए जी सर उत्तर प्रदेश खेती किसानी के लिए भी जाना जाता है तो उसको लेकर के भी कोई किसानी पर हम लोग बहुत ज्यादा सीरियस है आपने जापाण ने अपनी यूपी में इंट्रड्यूस किया जाए तो दोस्तो देखा आपने जापान ने अपनी इच्छा प्रगट कर दी है और अब लखनव वाले मैटरों के अलावा बुलट ट्रेन का भी जल्दी ही आनंद उठा सकेंगे